paytm पर अकाउंट बनाने के लिए सबसे पहले आपने paytm ऐप इंस्टॉल करनी है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप इस ऐप को सीधा सीधा प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं, बट अगर आप इसे लिंक के थ्रू करते हैं तो आपको कुछ ना कुछ यहाँ पर कैशबैक मिलेगा। जैसे ही आप इस ऐप को ओपन करोगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको शो होगा। यहाँ सबसे पहले आपके पास लैंग्वेज चूज़ करने का ऑप्शन आएगा। यहाँ आप कोई भी लैंग्वेज चूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ इंग्लिश लैंग्वेज सेलेक्ट करूँगी। Then आपने यहाँ मोबाइल नंबर एंटर करना है। आप यहाँ वही मोबाइल नंबर एंटर करोगे जो आप paytm से रजिस्टर करना चाहते हैं और प्रोसीड सिक्योरली के ऑप्शन पर क्लिक करोगे। जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपसे यहाँ पर कुछ परमिशंस मांगी जाएंगी, तो आपने यहाँ पर अलाउ के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई किया जा रहा है। तो अब आपके पास बैंक अकाउंट लिंक करने का ऑप्शन आएगा, तो आपने यहाँ क्लिक करना है। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करोगे तो हमारा बैंक अकाउंट फाइंड किया जा रहा है। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि जितने भी आपके बैंक अकाउंट इस मोबाइल नंबर से अटैच हैं वो यहाँ शो हो जाएंगे। यहाँ मेरे सारे बैंक अकाउंट शो हो रहे हैं। यहाँ आप कोई भी बैंक अकाउंट चूज़ कर सकते हैं। अगर आपका एक ही बैंक अकाउंट है तो आप उसे ही सिलेक्ट करोगे। तो अब यहाँ आपने यूपीआई पिन सेट करना है। मेरी यूपीआई आईडी ऑलरेडी बनी हुई है तो मैं यहाँ पर नई आईडी नहीं बनाऊंगी। आप अपनी यूपीआई आईडी बना सकते हैं। बैंक अकाउंट सिलेक्ट करने के बाद हमें डन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ हमारे पास सिक्योरिटी से रिलेटेड एक मैसेज आएगा। यहाँ आपने I will do it later वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही हम इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो हम यहाँ देख सकते हैं कि हमारा paytm पर अकाउंट बन चुका है। हम यहाँ paytm के मेन इंटरफेस पर पहुँच चुके हैं। अब हमारे पास यहाँ पर नंबर ऑफ ऑप्शंस हैं। हम यहाँ अपना मोबाइल भी रिचार्ज कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बिल भी पे कर सकते हैं, paytm से लोन ले सकते हैं, फ़्लाइट टिकट बुक कर सकते हैं, ट्रेन टिकट बुक कर सकते हैं, इंश्योरेंस ले सकते हैं और कैशबैक भी ले सकते हैं। paytm यूज़ करने के हमारे पास यहाँ पर बहुत सारे फ़ायदे हैं। मैं यहाँ आपको यह भी बताऊंगी कि आप paytm से मनी भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, क्यूआर कोड को कैसे स्कैन करते हैं, यानी कि कंप्लीट प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। यहाँ आपके पास टॉप पर स्कैन एंड पे का ऑप्शन आएगा, आपने यहाँ क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके पास यहाँ पर कुछ परमिशंस मांगी जाएंगी, तो आपने यहाँ पर अलाउ के ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ से आप क्यूआर कोड को स्कैन करके भी पे कर सकते हैं। अब बात आती है कि अगर आप किसी के मोबाइल नंबर पर पैसे भेजना चाहते हैं तो वो आप कैसे भेज सकते हैं। उसके लिए आपने सेकंड ऑप्शन टू मोबाइल पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ मोबाइल नंबर एंटर करने को कहा जाएगा। आपने यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर करना है।
आप यहाँ वही मोबाइल नंबर एंटर करोगे जिसे आप पैसे भेजना चाहते हैं और प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको शो होगा। तो यहाँ आप अमाउंट एंटर करोगे, जितनी भी अमाउंट आप एंटर करना चाहते हैं वो आप यहाँ एंटर करोगे और पे के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं मेरी पेमेंट यहाँ पर सक्सेसफुल हो गई है। So this is the end of my video. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।